Welcome to my channel, आज मैं आपको बताऊंगी मुलतानिमेटी स्किन वाइटनिंग पाक मुलतानिमेटी स्किन वाइटनिंग पाक यह अपने स्किन कॉंपलेक्शन को इंप्रू करता है स्किन को ब्राइटनिंग और इंस्टेंटली ग्लोइंग देता है skin को brightening करना है पूरा body को brightening करना है वो भी instantly एकी दिन में तो इस home remedy को skin whitening बुलतानी बटी pack को जरूर इस्तमाल गीजिए यह हर skin type के लिए suitable है इसे skin भी glowing करेगा और skin भी tightening brightening होगा, अगर आपका skin dark है skin के उपर tan dust है, तो इन सब को remove करना है वो भी तुरंद इसके लिए एक pack बहुत काम करता, अगर आप party function जाना है, तो जरूर इस pack को instantly बना सकते हो, और उसे instant results भी आपको मिल जाएंगे तो छेलिए वीडियो को देखते है प्लीज सब्सक्रेब में चानल, honey's beauty and health और साइट पे bell icon को आप प्रेस करने से मेरी सारे लेटेस फीडियो सब्डेट्स आपको जल्दी से मिल जाती है तो इसके लिए बेल सिम्बल को जरूर क्लिक कीजिए अब इस pack के लिए हमें एक clean ball लेना ही clean ball में हमें add करना चाहिए एक छेमच मुलतानिमेटी clay powder add करना है यह मुलतानिमेटी आपको किसी भी सूपर मार्केट में या किराना स्टोर में आवैलबूल होता है लेकिन अच्छा वाला ब्रैंडर बारा clay powder मुलतानिमेटी यूज़ कीजिए एक skin के लिए बालों के लिए बहुत चती चरा काम करता है इसके बाद इसमें हमें आड करना है coffee powder इसके बाद इसमें हमें आड करना है दो چेमच coffee powder दोっぱोडो को अच्छे तरह mix करना चाहिए coffee अपना skin complexion को improve कर देता है यह skin के उपर, body के उपर, all over body के उपर इस्तिमाल कर सकते हूं आप चेरा, बॉडी कही पर भी इस्तमाल कर सकते हो अगर आपका डार्क नेक का प्राब्लम है डार्क नेक के उपर भी अपले का सकते हैं इसे skin complexion अच्छा होगा skin भी tighten, brighten होगा अगर आपका dark skin भी lighten हो जाएगा अगर आपका dark skin को lighten करना है तो जरूर इस पाक को यूज केज़े, skin whitening pack को, आप चाहिए तो इस powder को बना के store भी कर सकते हो, एक care type container में, डबबा में, आप इसको एक आफते तक इस powder को store करके हर रोज इस्तमाल कर सकते हो, इसके बाद इसमें हमें add करना है, दही add करके mix करना है, आपको जितना quantity दही अतना दही add करके mix कीजिए, क्योंकि ये दही हार skin type के लिए suitable है, क्योंकि ये अपना skin complexion को improve करता है, दही में मौचरजिन properties रहता है, ये अपना skin को blowing कर देता है, और आपका skin oily है, तो skin को oily free रखता है, ये 100% natural DIY home remedy है, ये बनाना भी बहुत आसान है, मैं आपको दिखाने के ल आप इसको powder बनाना है, तो आप powder बना के store भी कर सकते हो, और एक pack दो दिन तक refritator में store भी कर सकते हो, एक बिल्कुल कराब नहीं होता है, तो इस तरह इस तीन चीज़ों को अच्छे तरह mix कीजिए, आप देख सकते हो, एक pack तैयर हो गया है, मैं इसको liquidly बना चुकी हूँ, क अब इस स्कीन पे जल्दी अब जरू होगा, और ज्यादा देर तक टिकार आता है अपना स्कीन को, तो इसलिए मैं इसमें तोड़ा ही द्यादा आड़ करके mix कर चुकी हूँ, अभी बन चुका है, इसको किस तरह इस्तमाल करना है, मैं आपको बताऊंगी, अब इस pack को आप चेहरे के उपर, और बॉड़ी के उपर, हातों के उपर कहीं पर भी अपले कर सकते हो, क्योंकि इस स्कीन टाइटनिंग होगा, ब्राइटनिंग होगा, कॉफी अपना स्कीन को नाच्रली ग्लोइंग करता है, क्लीन कर देता है, नाच्रली क्लेंजर के जैसा काम करता है, क्य pigmentation को भी reduce करता है पोर्स को भी minimize करता है इसमें multanimatic clay powder इस्तमाल कर सक्यों clay powder skin को tightening करेगा brightening करेगा साथी skin complexion भी improve होगा इसे skin tightening brightening होगा और multanimati हर रोज आप छेरे के उपर इस्तमाल करने से anti aging जैसा काम करता है और skin पे और skin पे आपको विजबल डिफरेंट दिखेगा आपको चेरे के ऊपर चेरा भी टाइटनिंग ब्राइटनिंग होगा एक हर स्किन टाइप के लिए सूटेबल है और इसको हर कोई इस्तामाल कर सकती हूं आप इसको कोई एज लेमिट नहीं है और इससे आप हर रोज इस्तामाल इसके बाद आपका स्किन को नॉर्मल पानी से वाश कीजिए इस तरह आप हर रोज कीजिए अगर आपके पास हर रोज पैक ट्राइब करने का टाइम नहीं है तो आप कम से का हफते में दो बार तो ट्राइब कीजिए इससे स्किन क्लीन होगा इंस्टेंटली शाइनिंग औ और साफ रखना चाहते हूं तो जिरूर डियावाई होम रेमिडी को आप ट्राइगीजिए प्लीज सब्सक्राइब में चानल हानी स्प्यूटी एंड हैल और साइट पर बेल आइकान को आप प्रेस करने से मेरी सारे लेटेस्ट वीडियो सब्डेट्स आपको जल्दी से मि जाती है तो इसके लिए बेल सिंबल को जिरूर क्लिक कीजिए